अगर आपने अभी तक ये सेटिंग नहीं किया है, आप google dialer call recording sound को कभी भी डिसेबल नहीं कर सकते हैं। अगर आपने ये सब सेटिंग अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर कर लिया है तो आप google dialer call recording sound को डिसेबल कर लिया है। ये क्या सेटिंग है जिसके बारे में आप सभी को बिल्कुल भी नहीं पता है। यदि आप इसके बारे में जानोगे, कहोगे काश इसके बारे में पहले मुझे पता होता, ये सेटिंग मैं पहले कर लिया होता। ये जो सेटिंग है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा खास आप सभी के लिए है। यदि आप google dialer से कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं, किसी से बात करते हैं, वहाँ पे एक साउंड होता है दिस कॉल रिकॉर्डिंग ऑन का। आप जिससे भी बात करते हैं, जैसे कि आप किसी बंदे या बंदी से कॉल पे बात करते हैं google dialer से, आप उसके कॉल को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर google dialer से रिकॉर्डिंग करते हैं, वहाँ पे क्या होता है, एक साउंड होता है दिस कॉल रिकॉर्डिंग ऑन का। अब जिससे भी आप बात करते हैं वहाँ पे एक साउंड होता है रिकॉर्डेड, कॉल रिकॉर्डेड, इस तरह आपको यहाँ वहाँ पे एक साउंड सुनाई देगा google dialer का। जैसे आप कॉल रिकॉर्डिंग पे आइकन पे क्लिक करते हैं, वहाँ पे एक साउंड क्रिएट करता है, एक नोटिफिकेशन बनाता है और वहाँ पे एक सेंड कर देता है। आप जैसे ही नोटिफिकेशन बना के सेंड करता है, उसको पता चलता है, आप उसके कॉल को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर रिकॉर्ड कर देते हैं। वो आपसे कह देता है या कह देती है कि आप मेरे कॉल को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर और रिकॉर्ड क्यों कर रहे हैं। ये सेटिंग आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर बहुत ही ध्यान से करना है। आपको इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है। वीडियो को कहीं पे स्किप कर देते हैं, वीडियो को एंड तक नहीं देखते हैं। आप google dialer call recording sound को कभी भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर डिसेबल नहीं कर सकते हैं। यदि आपने ये सेटिंग अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर पहले से ही कर रखा है, आप google dialer call recording sound को डिसेबल कर दिया है। ये ऐसा सेटिंग है जिसके बारे में कुछ ही लोगों को पता है, बाकी कुछ लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता है। आप google dialer से कॉल करते हैं, कॉल करते समय कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं, वहाँ पे साउंड होता है कॉल रिकॉर्डिंग ऑन का। आप इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, आप इसको डिसेबल करते करते थक चुके हैं, लेकिन ये कॉल रिकॉर्डिंग साउंड डिसेबल नहीं हो रहा है। यहाँ पे जो मैं आपको सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ, वो सेटिंग करते ही आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर google dialer call recording sound हमेशा के लिए डिसेबल हो सकता है। अगर आपने इस वीडियो को प्ले कर दिया अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर, इस वीडियो को आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर देख रहे हैं, तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, वीडियो को कहीं पे स्किप मत करना। तो आज की वीडियो आप सभी के लिए शुरू करते हैं, आपको इसके बारे में पूरा डिटेल से बताते हैं। यदि आप google dialer call recording sound को हमेशा के लिए डिसेबल करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, वीडियो को कहीं पे स्किप मत करना।
वीडियो को कहीं पे स्किप करते हैं आप इसके बारे में नहीं समझ पाओगे, तो कहोगे इसके बारे में मुझे पहले पता होना चाहिए था। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपको इसके बारे में पूरा डिटेल से बताते हैं। सबसे पहले आपको मेरे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करना है जिसका नाम है एंड्रॉयड राजू। आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक कर देना है, जिससे आपको सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन एंड्रॉयड राजू चैनल पे आपको सबसे पहले मिल सके। मेरे चैनल का नाम है RajuGTech, ये मेरा सेकंड चैनल है जिसका नाम है एंड्रॉयड राजू। आपको यहाँ पे अपना सपोर्ट दिखाना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपको इसके बारे में डिटेल से बताते हैं। आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर इस तरह का एक क्रोम ब्राउज़र होगा, आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर होता है क्रोम। सबसे पहले आप सभी को क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। तो यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। आप सभी को क्रोम ब्राउज़र को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद आपको यहाँ पे एक गूगल का सर्च बार आपको यहाँ पे दिखाई देगा। आपको यहाँ पे सर्च बार में आपको क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे टाइप करना है सर्च बार में google dialer. फिर आप सभी को यहाँ पे एक कोने में आपको इस तरह यहाँ पे तिल जैसा दिखेगा, आप कोने पर आपको दिखेगा, आपको कोने पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा डेस्कटॉप साइट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट वाले नंबर पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा बिकम ए टेस्टर, आपको बिकम ए टेस्टर पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो तीन सेकंड तक आपको वेट करना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। फिर आपको यहाँ पे दिखाई देगा लाइव द प्रोग्राम, आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर इस तरह आपको यहाँ पे दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे दो तीन सेकंड के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर रुकना है। फिर आप सभी को यहाँ पे री इंस्टॉल पे आपको क्लिक करना है। ये आपको गूगल प्ले स्टोर पे ले जाएगा। आपको यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने google dialer को बीटा में अपडेट करना है। बीटा में अपडेट हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा ओपन, आपको ओपन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ओपन पे क्लिक करते हैं google dialer आपको हाई हेलो करता है, आपको यहाँ पे देख सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे देखेगा थ्री डॉट, आपको थ्री डॉट पे यहाँ पे सबसे पहले आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर देना। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा सेकंड नंबर पे सेटिंग, फर्स्ट नंबर दिखाई देगा call history, second number setting और थर्ड नंबर दिखाई देगा आपको हेल्प एंड फीडबैक। आपको यहाँ पे सेकंड वाले नंबर पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे सबसे फर्स्ट नंबर दिखाई देगा कॉलर आईडी एंड स्पैम, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक हो जाने का आपको यहाँ पे दो बॉक्स दिखाई देंगे इस तरह का। आपको यहाँ पे पहले वाले बॉक्स पे क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे सेकंड वाले बॉक्स पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा बैक, आपको बैक पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा कॉल रिकॉर्डिंग, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे एक आपको इनेबल करना है, एक बॉक्स पे क्लिक करके यहाँ पे एक बॉक्स आपको दिखाई देता है, आपको इस पर क्लिक करना है।
यहाँ पर आप जैसे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे दिखाई देगा अलाउ रिकॉर्ड, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे बैक पे क्लिक कर देना है। फिर आपको थोड़ी नीचे जाना है, आपको यहाँ पे दिखाई देगा कॉलर आईडी अनाउंसमेंट, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा नेवर, आपको यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देना है। फिर आपको बैक पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे जाना नीचे, आपको यहाँ पे दिखाई देगा फ्लिप टू साइलेंस, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे एक बॉक्स दिखाई देगा, आपको इस पर टाइप करके आपको इसे अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर इनेबल कर लेना है। तो यहाँ पे इनेबल पे क्लिक करते हैं। फिर आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर इस तरह का एक गूगल प्ले स्टोर होता है, सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर होता है। आपको गूगल प्ले स्टोर पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे एक सर्च बार आपको यहाँ पे दिखाई देगा, आपको यहाँ पे सर्च बार में आपको यहाँ पे टाइप करना है, टाइप में लिखना है कॉल रिकॉर्डिंग प्रो, आपको इस तरह यहाँ पे सर्च कर लेना है। यहाँ पे सर्च हो जाने के बाद आपको नीचे जाना है, आपको यहाँ पे यहाँ पे ऑटो कॉल रिकॉर्डर प्रो यहाँ पे दो सौ रुपये का है, ये बहुत ज़्यादा बेस्ट कॉल रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन है। फिर आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन दिखाई देगा R M C Android call recorder. आपको इस एप्लीकेशन का पहले टर्म एंड कंडीशन पढ़ लेना है, फिर जाके आपको इस एप्लीकेशन को मोबाइल फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ से आप कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे, कोई भी साउंड कोई भी अनाउंसमेंट नहीं होगा। आप यहाँ से कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे तो एक साउंड होगा, जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे आपको इस तरह कॉल रिकॉर्डिंग साउंड होगा। यहाँ से जब भी आप कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे, यहाँ पे आप google dialer call recording sound को कभी भी आप डिसेबल नहीं कर सकते हैं, आप बिल्कुल भी डिसेबल नहीं कर सकते हैं। जो मैंने एप्लीकेशन के बारे में बताया उस एप्लीकेशन से आप कॉल रिकॉर्डिंग साउंड को डिसेबल बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। सिर्फ वहाँ से आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। वहाँ से कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे, कोई भी नोटिफिकेशन कोई भी कॉल रिकॉर्डिंग साउंड नहीं होता है वहाँ से। आई होप आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का दिन रात शुभ रहे, आपके पूरे परिवार का दिन रात शुभ रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।